ये सिर्फ एक राजनीतिक शगुफा है, पिछड़ों को अपनी तरफ खींचने की एक कोशिश मात्र है। और यहाँ पर विनोद शर्मा जो कह रहे हैं पचास साल कांग्रेस ने राज किया, उसने क्यों नहीं करा लिया? सवाल आपसे पूछे जा रहे हैं।
आप सभी को नमस्कार। संदीप जी, अभी भाजपा के प्रवक्ता को सुनते हुए अदम गोंडवी की ये पंक्तियाँ याद आई हैं, वो कह देती हूँ। तुम्हारी फाइलों में गाँव का मौसम गुलाबी है, मगर ये आंकड़े झूठे हैं, ये दावा किताबी है, उधर जमहूरियत के ढोल पीटे जा रहे हैं वो, इधर पर्दे के पीछे बर्बरियत है, नवाबी है, लगी है होड़ सी देखो अमीरी और गरीबी में, ये पूंजीवाद के ढांचे की बुनियादी खराबी है। तो अपने जो पूंजीपति मित्रों को फायदा देने वाली ये जो मित्रकाल की सरकार है, इससे चंद दिन पहले कोलार की एक रैली से राहुल गांधी जी ने दो बड़े स्पष्ट और सीधे सवाल पूछे थे, जिसके बाद हमारे माननीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने भी पत्र लिख करके दो टूक बात कही थी। वो दो सवाल ये थे संदीप जी, हमने ये पूछा था कि 2011 में जो S E C C socio economic caste based census, या कहा जाए कि सामाजिक आर्थिक जातिगत गणना जो कराई गई थी, उसको सार्वजनिक क्यों नहीं कर रही है ये सरकार, जबकि बार-बार कोर्टों के अंदर भी, आज कोर्ट का एक फैसला आया है, लेकिन इसके इसके अलावा बहुत बार कोर्ट्स ने ये कहा है संदीप जी कि हमारे पास जातिगत गणना को लेकर के या जातियों को लेकर के जब जब भी आरक्षण के ऊपर केसेस हुए हैं, ये बात आई है कि आंकड़े नहीं हैं, सटीक आंकड़े नहीं हैं। तो ऐसे में तो ये आ, बहुत रेलेवेंट हो जाता है कि जो भी सरकार हो वो ये कराए।
वो आंकड़े आपने क्यों नहीं जुटाए?
हमने हमने हमने
इक्यावन में इक्यावन में गणना हुई, इकसठ में हुई, इकहत्तर में हुई, इक्यासी में हुई, इक्यानवे में हुई, ये सब आपकी सरकारें थी तब। और 2011 में भी आपने सामाजिक आर्थिक एक सर्वेक्षण तो कर लिया, जातिगत जनगणना नहीं की।
हमने 2011 में जो आंकड़े इकट्ठा किए, जो socio economic caste based census हुआ आ, संदीप जी, उसको जब सार्वजनिक करने की वो वो तमाम पार्टियों के आ, विवेचना के बाद उस सेंसस को किया गया था। और उसके बाद जब आज इस सरकार से पूछा जाता है कि आप उसे सार्वजनिक क्यों नहीं करते, आ, आप ये जब कहते हैं कि आपने क्यों नहीं करवाया, हमने तो कर्नाटक के अंदर भी 2013 से 18 के बीच में इस प्रकार से आंकड़े को इकट्ठा किया, लेकिन उसको भी 2018 में जब हमारी सरकार दोबारा से हम वहाँ पर चुनाव जीते, लेकिन उसके बाद भाजपा ने चोरी की सरकार वहाँ बना ली, उस चोरी की सरकार ने वहाँ पर भी वो आंकड़े जो है वो गुप्त रखे हैं। अभी ये आज मौजूदा सवाल ये है,
2011 में राजस्थान में भी कराया था, राजस्थान के अंदर आप ही की पार्टी में विरोध हो गया था।
अब
आधी अधूरी कहानी क्यों बता रही है महिमा?
संदीप जी देखिए, ऐसा है कि जब जब कांग्रेस सवाल करती है तो आज भाजपा की सरकार सत्ता में है, वो उल्टा हम पे सवाल करती है। लेकिन हम तो ये बता रहे हैं जो काम हमने किए। आप राजस्थान की बात कर रहे हैं या दूसरे राज्यों की बात कर रहे हैं, जहां जो चुनौतियां आई उनका सामना नीतिगत के तरीके से करने के लिए कदम कांग्रेस उठाती रही है। लेकिन 2011 में तो हमने करवाया ना S E C C socio economic caste based census जो मैंने बताया, या फिर अभी 2013 से 18 के बीच में कर्नाटक में हमने कराया ना।
आप एक
लेकिन भाजपा सरकार इस बात का जवाब नहीं देती है संदीप जी। जब हम ये कह रहे हैं कि आप आज करा लीजिए, आज तो भाजपा सरकार के पास एक बहुत बढ़िया अवसर है अपने जो उनकी
का ज़िक्र कर रही हैं, करना को जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी, सुनिए ना सुनिए ना, उसकी उतनी हिस्सेदारी पर अगर एक हाई कोर्ट गणना पर रोक लगा दे ये कहते हुए कि ये केंद्र का काम है, तो क्या 2024 की राजनीति के संदर्भ में ये आपके लिए एक सेटबैक है? आप बिहार में नहीं करा पाएंगे तो झारखंड में कैसे कराएंगे, छत्तीसगढ़ में कैसे कराएंगे, या एम के स्टालिन कैसे करा लेंगे, या अशोक गहलोत कैसे करा लेंगे, या आप कर्नाटक में कैसे करा लेंगे?
एक अंतरिम रोक लगी है संदीप जी, एक अंतरिम रोक लगी है। और मुझे विश्वास है कि ये जो जनता के नुमाइंदे हैं, ये जो बिहार की सरकार है या आपने और सभी नेताओं के नाम दिए या हमारे नेता जो बात कर रहे हैं जिसकी जितनी हिस्सेदारी की उसमें जि, जितनी आबादी उतना हक की हम बात कर रहे हैं, मुझे लगता है ये आज आवाम की आवाज है और कांग्रेस उसी आवाज को उठा रही है। आवाम ये सवाल कर रही है कि हमारे जो अधिकार हैं, जो मौलिक अधिकार संवाद संविधान के माध्यम से हमें जो गारंटी किए जाते हैं, उनको मुहैया कराने का कर्तव्य सरकार का है। और आज भाजपा सरकार के पास केंद्र में ये अवसर है। वो कहते हैं कांग्रेस सरकार से त्रुटियां हुई, अड़तालीस सौ करोड़ का जो खर्चा हुआ उस समय सेंसस के ऊपर, जिसको सार्वजनिक नहीं कर रही है भाजपा सरकार या उसको लागू नहीं कर रही है, वो जनता का पैसा तो पानी में गया, लेकिन आज कम से कम उनके पास अवसर है। वो क्यों इस अवसर को भुना नहीं लेते, वो क्यों ये सेंसस करा नहीं लेते? मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने पत्र लिख करके यही गुहार लगाई है कि आप जनता।
तो आप कह रही हैं ये जनता की आवाज है, जनता की मांग है। एक।